Hello guys, I am Pradeep from W S Tech. आज हम देखेंगे कि मेंबरशिप ऑपरेटर क्या होते हैं। देखिए मेंबरशिप ऑपरेटर में दो होते हैं, एक एक होता है in और एक होता है not in. देखिए in और not in को कैसे यूज करेंगे ये मैं आपको क्लियर कर देता हूं। यहाँ पे क्या होने वाला है, जो आप डेटा टाइप्स पढ़ने वाले हैं पाइथन में, डेटा टाइप्स कौन कौन से पढ़ने वाले हैं, जैसे आप लिस्ट पढ़ने वाले हैं, टपल पढ़ने वाले हैं, यहाँ पे आप स्ट्रिंग पढ़ेंगे, एक एक करके उनको उनको मैं क्या कराऊंगा आगे क्लियर कराऊंगा। उन डेटा टाइप्स में ये क्या होगा, यूज होगा in और not in का। कैसे यूज होगा वो मैं आपको बता देता हूं। मान लो कि आपने कोई स्ट्रिंग ली हेलो, अब उस स्ट्रिंग के अंदर आपको चेक करना है कि ई नाम का कैरेक्टर उसके अंदर है कि नहीं है, ई नाम का अल्फाबेट्स उसके अंदर है कि नहीं है। तो वहां पे देखिए अब ई नाम के अल्फाबेट्स को चेक करने के लिए या तो मैं आगे के प्रोसेस में लूप को यूज करूंगा, लूप को यूज करके क्या करूंगा, एक एक लेटर को गेट करूंगा और कंडीशन लगाऊंगा। जैसे कंडीशन में क्या लगाऊंगा, कंपैरिजन का यूज करूंगा कि कौन सा लेटर ई से मैच कर रहा है, अगर मिल रहा है तो वो क्या है, ट्रू है, नहीं तो आप वहां पे क्या यूज कर सकते हैं, in और not in का यूज कर सकते हैं। in और not in के यूज में आपका एक लाइन में ही काम क्या हो जाएगा, कंप्लीट हो जाएगा। आप सब स्ट्रिंग को मेन स्ट्रिंग में से चेक कर रहे हैं कि ये इसके अंदर है कि नहीं है, इनका मतलब ई एग्जिस्ट करता है कि नहीं करता है हेलो के अंदर, अगर करता है तो ट्रू है, नहीं करता है तो फॉल्स है। कैसे इंप्लीमेंट करना वो मैं आपको बताऊंगा। इसी तरह अगर लिस्ट है, लिस्ट के अंदर से मान लो आप कोई एलिमेंट चेक करना चाहते हैं, मान लो एक लिस्ट है, लिस्ट क्या होता है कि बहुत सारे कॉम्बिनेशन को मिला के बनती है। जस्ट एग्जाम्पल के लिए पांच वैल्यू लिस्ट के अंदर सेट कर रखी है, टेन, ट्वेंटी, थर्टी, फिफ्टी। अब आप चेक कर रहे हैं कि लिस्ट के अंदर मेरी वैल्यू है कि नहीं है, तो वहां पे आप in और not in का क्या कर सकते हैं, यूज कर सकते हैं। वहां पे लूप चलाने की जरूरत नहीं है, आपका <clears throat> आपका जो प्रोसेस हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, आसान हो जाएगा और आप आसानी से उसको क्या कर सकते हैं, गेट कर सकते हैं, ढूंढ सकते हैं। तो in और not in सबसे ज्यादा यूज आने वाला ऑपरेटर है पाइथन के अंदर, जो हम बहुत यूज करते हैं आगे, क्योंकि लिस्ट, टपल, डिक्शनरी इन सब का यूज बहुत ज्यादा है। वहां के केस में मैं in और not in को क्या करूंगा, यूज करूंगा। तो चलिए मैं इसको क्या करता हूं, प्रैक्टिकली आपको बता देता हूं, जिससे चीजें क्या हो जाएंगी, क्लियर हो जाएंगी। देखिए देखिए मैं राइट क्लिक करके न्यू करके यहाँ पे पाइथन की फाइल को क्या कर देता हूँ, बना देता हूँ। पाइथन की फाइल मैंने बना दी, मान लो m dot P Y। देखिए m dot P Y मैंने फाइल बना दी। अब मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, देखिए एक स्ट्रिंग लेता हूँ, पहले स्ट्रिंग पे समझाता हूँ क्योंकि स्ट्रिंग आप लोगों ने थोड़ा देखा हुआ है अभी तक। जैसे मैंने एक एच नाम का वेरिएबल लिया, एच नाम के वेरिएबल में क्या स्टोर कर दिया, हेलो। अब देखिए मैं यहाँ पे यूज करता हूँ प्रिंट। अब मुझे इसके अंदर से गेट करना है कि एच है कि नहीं है। देखिए एच इसके अंदर है और एच कौन से नंबर पे है, पहले नंबर पे ही है। देखिए मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, सिंगल कोटेशन में लिखना है एच in. अब जो भी आपने वेरिएबल का नाम लिया था, वेरिएबल का नाम क्या था, ये एच, ये एक स्ट्रिंग है, पहले ये क्लियर समझिए। मैं वेरिएबल के नाम को क्या कर देता हूँ, चेंज कर देता हूँ एक बार, वेरिएबल का नाम रख देता हूँ स्ट्रिंग वन, मतलब एक वेरिएबल ये रख देता हूँ। और देखिए ये एच आपकी स्ट्रिंग है और आप स्ट्रिंग वन के अंदर से ढूंढ रहे हैं। तो इस पूरी कंडीशन का मतलब क्या है कि एच in स्ट्रिंग वन, मतलब क्या एच इसके अंदर है, अगर है तो आपको ट्रू देना है, नहीं तो क्या देना है, फॉल्स देना है। तो अभी के केस में अगर आप इसको देखेंगे तो ये आपको आंसर क्या देने वाला है, मैं आपको बता देता हूं क्लियर। यहां पे आपको आंसर फॉल्स मिलने वाला है। फॉल्स क्यों मिलने वाला है? क्योंकि पाइथन की एक केस सेंसिटिव लैंग्वेज है। केस सेंसिटिव लैंग्वेज का मतलब क्या होता है, क्योंकि आपने स्ट्रिंग वन के अंदर हेलो को कैपिटल एच लिखा है, कैपिटल एच से क्या किया है, स्टार्ट किया है, और यहां पे आप फाइंड जो कर रहे हैं वो क्या कर रहे हैं, स्मॉल लिख के कर रहे हैं। देखिए मैं यहाँ पे राइट क्लिक करूंगा और यहां से इसको क्या कर दूंगा, रन कर दूंगा एक बार। देखिए यहां पे आपको फॉल्स मिला है। फॉल्स आंसर क्यों मिला है? क्योंकि आप स्मॉल एच को इसके अंदर फाइंड कर रहे हैं स्ट्रिंग वन नाम के वेरिएबल के अंदर, और स्ट्रिंग वन नाम के वेरिएबल में जो हेलो है उसमें एच क्या है, कैपिटल में है। अब आप यहाँ पे कैपिटल एच लिखिए तो आपको क्लियर पता चल जाएगा कि एच यहाँ पे क्या आने वाला है, ट्रू आने वाला है। क्यों ट्रू आने वाला है? क्योंकि अब आप फाइंड कर रहे हैं कि क्या कैपिटल एच स्ट्रिंग वन नाम के वेरिएबल में स्टोर है। अगर है तो आंसर क्या होगा, ट्रू, नहीं तो आंसर क्या आएगा, फॉल्स आएगा। तो यहाँ पे देखिए इनने काम आसान कर दिया। काम क्या आसान कर दिया, मैं एक लेटर को पूरे के पूरे उसको तोड़ के नहीं गेट कर रहा कि पहले एच को गेट करूं, फिर ई को, फिर एल को, फिर ओ को। ये क्या करता है, उसके अंदर से खुद ही फाइंड कर लेता है। अगर है तो आपको आंसर ट्रू देगा, नहीं तो क्या देगा, फॉल्स देगा। तो इन स्ट्रिंग में भी काम आएगा। एक लिस्ट बना के दिखा रहा हूं, लिस्ट बस एग्जांपल के लिए, पूरा का पूरा मैं आगे डिस्क्राइब करूंगा। लिस्ट बनती है जैसे एक एल नाम का वेरिएबल लिया, स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर आप यहाँ पे वैल्यू को क्या कर देते हैं, सेट कर देते हैं, जैसे ten, twenty, comma thirty, comma forty. Total number of element कितने हो गए, चार। तो देखिए मुझे फाइंड करना है फिफ्टी इसके अंदर है कि नहीं है। अब देखिए फिफ्टी है नहीं, आपको फाइंड करके क्या आंसर मिलना चाहिए, फॉल्स मिलना चाहिए। तो आप यहाँ पे लिखेंगे प्रिंट, देखिए फिफ्टी इन एल, यहाँ पे आप लिखेंगे फिफ्टी इन एल। ये आप सिंगल कोटेशन में नहीं लिखेंगे क्योंकि नंबर आप फाइंड कर रहे हैं इस पूरी लिस्ट के अंदर, वो तो स्ट्रिंग ही थी, अल्फाबेट्स तो स्ट्रिंग होते हैं, ये नंबर है। तो यहाँ पे आपने लॉजिक लगाया क्या फिफ्टी पूरे एल के अंदर है, अगर पूरे एल के अंदर वो कहीं भी होगा तो आंसर ट्रू होगा, नहीं तो आंसर क्या देगा, फॉल्स। और अभी आंसर आपको फॉल्स मिलने वाला है। देखिए देखिए फॉल्स क्यों मिला, क्योंकि फिफ्टी तो इसके अंदर नहीं है। अब मैं अगर यहां पे यूज करूं not in एल, तो not in एल का मतलब क्या है कि आप यहां पे फाइंड कर रहे हैं और कह रहे हैं कि फिफ्टी नहीं है एल के अंदर, तो यहां पे आप सही कह रहे हैं कि फिफ्टी नहीं है एल के अंदर। अगर फिफ्टी नहीं है एल के अंदर तो ये आंसर आपको क्या देगा, ट्रू देगा। मतलब आपने रॉन्ग वे में कहा कि फिफ्टी not in एल, मतलब मैंने उसको क्लियर बोला कि फिफ्टी not in एल, तो उसको उसने चेक किया कि हाँ फिफ्टी नहीं है, तो इसका, इसका मतलब क्या है, ये आपको आंसर क्या देने वाला है, ट्रू देने वाला है। इन एल का मतलब फिफ्टी होना चाहिए और not in एल का मतलब फिफ्टी नहीं होना चाहिए एल के अंदर। देखिए मैं इसको यहाँ पे क्या करता हूं, रन करता हूं, तो देखिए इन और not in ये बहुत जगह काम आने वाला है। यहाँ पे टपल में, डिक्शनरी में, मैं आपको बता रहा हूं जहां भी मल्टीपल वैल्यू स्टोर हो सकती है उसके अंदर ये क्या होगा, काम आएगा। ये नंबर पे काम नहीं आएगा क्योंकि नंबर तो पूरी की पूरी एक वैल्यू होती है, वहां पे आप इन और not in का यूज नहीं करेंगे। अदर जो डेटा स्ट्रक्चर और डेटा टाइप्स होते हैं उनमें आप इसका क्या करेंगे, यूज करेंगे। तो अभी हमने देखा कि मेंबरशिप ऑपरेटर क्या होता है, मेंबरशिप ऑपरेटर में इन और not in कैसे यूज करते हैं, कैसे हम किसी सब स्ट्रिंग को मेन स्ट्रिंग के अंदर फाइंड करते हैं, कैसे किसी नंबर को हम पूरी की पूरी लिस्ट के अंदर चेक कर सकते हैं इन और not in के प्रोसेस से। Thank you so much guys.